हेलो दोस्तों, this is Abhishek here और today we are going to start data modeling in Salesforce and today's topic is object and its types. So अभी तक काफ़ी चीज़ें कंप्लीट हो चुकी है इस प्लेलिस्ट के अंदर। हमने Salesforce बेसिक्स से रिलेटेड चीज़ें पढ़ ली है और अब ऑब्जेक्ट के बारे में पढ़ते हैं। तो ऑब्जेक्ट क्या होता है, तो मैं एक अपनी ऑर्ग ओपन करके आपको शो करता हूँ और समझाता हूँ कि ऑब्जेक्ट होता क्या है। तब तक आप प्लीज़ हमारे चैनल को Subscribe कर लीजिए यदि आपने अभी तक नहीं किया है, क्योंकि इस चैनल में इसी प्रकार की आप सभी के लिए informative और नॉलेजेबल वीडियोस लाते रहते हैं। ठीक है, तो अपना यूज़र नेम और पासवर्ड डाल के लॉगिन कर लेना है आपको। यदि नहीं आता कैसे लॉगिन करना है तो मैं ऑलरेडी एक वीडियो इसके ऊपर बना चुका हूँ कि आपको कैसे डेवलपर ऑर्ग क्रिएट करनी है। ठीक है, डेवलपर ऑर्ग बेसिकली ये। तो यहाँ पे ऑर्ग ओपन हो चुकी है। तो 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 गाइस यहाँ पे देखिए आपको ऑब्जेक्ट मैनेजर पे जाना है, सेटअप पे जाके ऑब्जेक्ट मैनेजर पे जाना है। ओके, ऑब्जेक्ट मैनेजर पे जाके आप देख सकते हो यहाँ पे काफ़ी काफ़ी चीज़ें हैं। ठीक है, जैसे अकाउंट हो गया, कॉन्टैक्ट हो गया, ठीक है, और इनके जो भी ये चीज़ें हैं वो हो गए। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हो कुछ के पीछे ये, ये अंडरस्कोर अंडरस्कोर सी लग रहा है और कुछ के पीछे अंडरस्कोर अंडरस्कोर सी नहीं लग रहा है। और आगे भी आप देख सकते हो जो अंडरस्कोर लग रहा है वो Custom Object है और जो अंडरस्कोर नहीं लग रहा वो Standard Object है। तो standard object, so we have two types of object, standard and custom. So standard object कौन से होते हैं, जो कि Salesforce प्रोवाइड करता है, जो कि जनरली हम यूज़ लेते रहते हैं, जैसे अकाउंट, कॉन्टैक्ट और, और भी काफ़ी सी लीड्स हो गई, अपॉर्चुनिटी हो गई। तो ये सभी यहाँ पे Standard Object हैं जिनको अपन डिलीट भी नहीं कर सकते। और इसके अंदर जो फील्ड्स होती हैं, फील्ड्स क्या होती है इसके बारे में पढ़ेंगे। सो, इनको अपन डिलीट नहीं कर सकते। और अब बाई चांस किसी प्रोजेक्ट में हमें नीड पड़ गई कि एक अलग ही ऑब्जेक्ट चाहिए, पहले जान लेते हैं ऑब्जेक्ट होता क्या है। तो ऑब्जेक्ट एक आइडेंटिटी को डिफाइन करता है डेटाबेस में। ठीक है, जैसे अपने पास डेटाबेस है बुक टाइप का, तो यहाँ पे डिफरेंट टाइप का बुक्स को बुक ऑब्जेक्ट के अंदर स्टोर कराया जाता है, जैसे book one, book two, book three, book four. Okay, so different category की बुक्स को अपन बुक ऑब्जेक्ट में स्टोर करवा सकते हैं। तो जो स्टोरेज का काम करता है वो ऑब्जेक्ट होता है। ठीक है, I hope थोड़ा बहुत आइडिया लगा होगा कि ऑब्जेक्ट होता क्या है। ओके, तो basically standard object and custom object, standard object जो कि ऑलरेडी एग्जिस्ट होते हैं, जो कि Salesforce प्रोवाइड करता है, और कस्टम वो होते हैं जिनको यूज़र क्रिएट करता है अपनी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग। जैसे किसी प्रोजेक्ट में न्यू रिक्वायरमेंट आ गई कि क्लाइंट को एक अपनी अलग ऑब्जेक्ट चाहिए, एक डिफरेंट यूनिक ऑब्जेक्ट चाहिए, तो अपन Custom Object क्रिएट कर सकते हैं। ओके, जैसे कि मैंने यहाँ पे अप्रूवल मैनेजर के लिए यहाँ पे कस्टम मैन, ऑब्जेक्ट क्रिएट कर रखा है, अप्रूवल मैनेजर नाम का, पेरोल अप्रूवल मैनेजर। ओके, तो ऐसे ही काफ़ी सारी चीज़ें हैं जिनको क्रिएट कर सकते हैं। तो क्रिएट कैसे करना है वो मैं आप सभी को शो करूंगा। पहले अपन थोड़ा बहुत पढ़ लेते हैं थ्योरेटिकली कि क्या होता है। So a object refers to a fundamental component of the Salesforce platform that represent a database table which stores data related to particular type of information. Objects are used to organize and manage data in Salesforce and they serve as fundament foundation for building application and automating business process. तो ये फंडा फाउंडेशन होते हैं बेसिकली, ठीक है। जैसे मैं एक एप्लीकेशन यहाँ पे ओपन करके दिखाता हूँ आपको, सेल्स। तो यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे अपॉर्चुनिटी, लीड्स, टास्क, ये सब क्या है, ऑब्जेक्ट्स हैं, ठीक है, ऑब्जेक्ट्स हैं जो कि एक तरीके के चीज़ों को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, ठीक है। तो ये एक फंडामेंटल कंपोनेंट या फिर फंडामेंटल थिंग है जो कि एक प्रोजेक्ट को बनाने के लिए काम में आती है। There are two types of object, custom and standard. अब फील्ड्स क्या होती है, फील्ड्स बेसिकली, सॉरी फील्ड्स नहीं, रिकॉर्ड्स। सो जैसे बुक्स हो गए तो बुक भी डिफरेंट टाइप की बुक्स होती है, तो बुक वन, बुक टू, बुक थ्री, ये सभी क्या किससे रिलेटेड होते हैं, बुक के। सो ऐसा हो गया। जैसे कॉन्टैक्ट नाम का एक Standard Object है, तो कॉन्टैक्ट में डिफरेंट जो पर्सनस हैं उनका डेटा स्टोर रहेगा कॉन्टैक्ट के अंदर। जैसे हमें जेम्स स्मिथ का हो गया, जेनेट आर्थुर का हो गया, जॉन डोए का हो गया, जेन एडरसन का हो गया, ठीक है। तो ये डिफरेंट तरीके के रिकॉर्ड्स हैं जो कि स्टोर रहते हैं कॉन्टैक्ट ऑब्जेक्ट में। ऐसे ही Standard Object का हो गया, जैसे बुक टाइप का एक Standard Object है या फिर किसी भी टाइप का, जैसे एम्प्लॉय टाइप का एक Standard Object है, तो डिफरेंट एम्प्लॉयज़ के जो रिकॉर्ड्स हैं वो स्टोर रहेंगे एम्प्लॉय में, ठीक है। तो आई होप आइडिया लगा होगा। सो Standard Object क्या होता है मैंने ऑलरेडी बता चुका है, बट थ्योरेटिकली देख लेते हैं। These are pre defined objects provided by Salesforce such as accounts, contacts, opportunity, leads, case and many other. Standard object are typically used to store common type of data in Salesforce, ठीक है।
और इनको अपन डिलीट भी नहीं कर सकते। Custom Object क्या होता है? These are object that you can create to store information specific of your organization needs. Custom objects allow you to define your own data structure, fields and relationship between objects. They are highly customizable and can be tailored to fit unique business requirement. Okay. Obje- objects in Salesforce can have fields which define the type of data that can store within them, as well as relationship with others people या other object. Other object के साथ रिलेशनशिप भी रख सकते हैं ये कस्टम और स्टैंडर्ड दोनों, बट तो कुछ कॉन्स्टेंट्स होते हैं वो अपन देखेंगे आगे। Which enable you to establish connection between different type of data. Overall, objects play a central role in organization and managing data within the Salesforce platform, and they form the building block of creation custom object. Okay, and inside reporting and analysis. तो ये चीज़ें हो गई यहाँ पे इससे रिलेटेड, ठीक है। तो ये डिफरेंट ऑब्जेक्ट हैं और जैसे student यहाँ पे आ, क्या कहते हैं, ये Custom Object है, तो यहाँ पे इसके एपीआई के पीछे डैश वो अंडरस्कोर अंडरस्कोर सी लग रहा होगा। तो ऐसा अपन क्रिएट कर सकते हैं, क्रिएट नहीं देख सकते हैं कि कौन सा स्टैंडर्ड है और कौन सा Custom Object है। अब क्रिएट कैसे करना है, तो क्रिएट करने के लिए अपन को सेटअप में जाना है, ठीक है। सेटअप में जाने के लिए बेसिकली यहाँ पे गियर आइकन पे क्लिक करके सेटअप लिख रहा होगा उस पे जाके यहाँ पे क्लिक करना है, तो ये ओपन हो जाएगा। फिर ऑब्जेक्ट मैनेजर पे जाना है, ऑब्जेक्ट मैनेजर पे जाके यहाँ पे क्रिएट पे क्लिक करना है। तो क्रिएट पे दो ऑप्शंस आ रहे हैं आपके पास, Custom Object and Custom Object from spreadsheet. जैसे अपन को एक से ज़्यादा यहाँ पे ऑब्जेक्ट क्रिएट करना है तो कस्ट स्प्रेडशीट एक्सेल सीट में सभी जो डिटेल्स है वो फिल आउट करके यहाँ से अपलोड कर सकते हैं। बेसिकली अभी मुझे ओनली एक ऑब्जेक्ट क्रिएट करना है और यही ज़्यादा यूज़ होता है नॉर्मली, तो ये फिल आउट कर लेते हैं। तो ये डिफरेंट तरीके के ऑप्शंस यहाँ पे आपको दिख रहे होंगे। तो मैं बुक नाम का एक Custom Object क्रिएट करने जा रहा हूँ, ठीक है। तो आपको बुक लेबल डाल देना है इसका। अब प्लूरल में इसका नाम रखना है, तो बुक का प्लूरल, प्लूरल बुक्स होता है, तो वो मैं यहाँ में फिल आउट कर लेता हूँ।
यहाँ पे Standard Object हेल्प ट्रेनिंग, तो ये जैसे कि जैसे रखना है जहाँ भी है। यहाँ पे डेटा टाइप्स टू टाइप्स के होते हैं। ऑटो नंबर, यदि आप ऑटो नंबर रखोगे तो ऑटो नंबर जनरेट होंगे। ऑटो नंबर जैसे यहाँ पे मैं जो भी चीज़ें रखूँगा तो उसी नाम का जो रिकॉर्ड है वो क्रिएट होगा, ठीक है। रिप्रेजेंट करेगा बेसिकली आपके रिकॉर्ड को कि आपका रिकॉर्ड इस टाइप का है या नहीं है। जैसे यहाँ पे बी डैश parenthesis zero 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 कुछ लिख रखा है मैंने, तो ये इस टाइप का शो होगा। A minus zero zero one, zero zero two, zero zero three ऐसे रिकॉर्ड्स, तो ये रिप्रेजेंट करेंगे। और यदि आप नेम ये टेक्स्ट सेलेक्ट करते हो तो जो भी आप नेम डालोगे वो ही यहाँ पे सेलेक्ट होगा, ठीक है। तो मैं अभी के लिए ये बी वाला ये ऑटो नंबर सेलेक्ट कर लेता हूँ। और यहाँ पे आपको रिपोर्ट्स, एक्टिविटी, फील्ड्स, ये आने वाली टाइम में देखेंगे कि रिपोर्ट क्या होती है, एक्टिविटीज़ क्या होती है, फील्ड रजिस्ट्री क्या होती है, चैटर ये ग्रुप्स क्या होते हैं, सब चीज़ें अपन देखने वाले हैं आने वाली वीडियोस में। बस कनेक्टेड रहिएगा गाइज, और बस यही है। तो और यहाँ पे अलाउ सर्च, जैसे S, S O Q L query चलाएंगे तो उसके लिए अलाउ सर्च भी, इसको भी चेक ऑन कर देना है। फिर यहाँ पे सेव पे क्लिक करना है, ठीक है। सेव पे क्लिक करते ही यहाँ पे आपका एक ऑब्जेक्ट क्रिएट हो जाएगा बुक नाम का, और इसके आगे अंडरस्कोर अंडरस्कोर सी लग जाएगा। अब यहाँ पे आप देख सकते हो कि यहाँ पे कुछ इन्फॉर्म जो भी अपन ने इन्फॉर्मेशन डाली थी वो यहाँ पे ऑटोमेटिकली असाइन हो गई है, ठीक है। प्लूरल नेम सब चीज़ें, तो जहाँ भी अपन यूज़ करेंगे इस एपीआई नेम का यूज़ करेंगे, ठीक है भाई। जहाँ पे रेफ़र करना होगा बुक ऑब्जेक्ट को तो एपीआई नेम को ही रेफ़र किया जाता है। सो आई होप ये वीडियो आप सभी के लिए informative रही होगी और थोड़ा बहुत या बहुत कुछ आइडिया लग गया होगा यहाँ पे सेल्स ऑब्जेक्ट और इस इसके टाइप्स का, ठीक है, स्टैंडर्ड एंड कस्टम। सो कोई भी डाउट हो तो यार कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा। और आज के लिए बस इतना ही। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you for watching this video guys.